कि उज़ जगर से हम उस आखदोलों का मुझे छोड़ाने हमने लड़ाई लड़ते गये और उनकी सारी लांस मांस की सारी व्यवस्ता किया हमें संस्टार की हम सब साथियों ने चंदा किया और दो करके मिल मालिक ने एक पैसा नहीं कि एक पैसा मिल मालिक नहीं कि उनकी कंदर विस्तान पर उसकी जहें पोड़ी को पहुंचा लेकिशा हुआ हम उस जमाने में आज से 35 सार की कुराइब बात चल रही है उस वक्षंदा करके उन दोस अर्थियों कि हमें नाद्दा में उनकी ज मधा प्रसासन ने मिल के डिस्ट्रिक्ट किया हम 500 साथि थे पांच हजार में हम लोग 600 लोग थे यह से लिए और फिर लास्ट में यह बात आती सबके साथ होगी आपके साथ है आपके साथ होगी और मेरे ऑफ यह साथ भी होगी कि उनको की पास में तीसरा मेरा साथी था हमारे लोकल ढूंगर पूर्गे ते शंकरला जी रोट सांसर पूर्गे ते और अब सब साथ्यों को मलूम होगा इनका जो सुपुत्र है राजकुमार भी बिटिदी का विदायक है वो जो विदायक है उस वक्त उसका जन्मा नहीं हुआ था उसकी माकी पौक में था विदायक और मेरे सद्टीक के साथ और लेकिन उसका महडर होंगे यह उसको ट्रच से सोग करके उसको शर्चीन्ट बगदा किया एवलहे सब्सक्राइग के निकले कि अ तो मानों अधिकार की बात कर दिए उनके साथ में क्या इस्तिति बंगती है उनके साथ क्या दुरुवेवार होता है को आप देख लीजिए फिर आप स्टेप उठाइए हम यह नहीं करें कि मत उठाना उठाना एक हमारा उन लोगों ने मैनेजमेंट ने हमारे माननी है वो शा उसके प्रसल मैनेजर के द्वारा हमको किसी एक गाव में पकड़ा गया रात को नौ बजे चारो तरफ से गाड़िया घेर के और हमको दो सूपकेस लेके आया हूं मैनेजर वो बोला कि एक सूपकेस आप ले लीजिए और आप ढूंगरपूर छोड़के उदिपूर सूपक चलीगी और फिर हम दो भी देशी लोग थे हमारे पास भी कुछ रतियार बतियार थे हमने उसका मुकबला किया तो मिल बेनजर था हो गाड़ी लेके बाद के दूसरे और वहां पर लड़ाई लड़ते हमने उस मिल पर जो हमारी मांग थी वो पूरी करवाई और आज भी ज आज भी हमारी मजदूर की इन्न हमारे गुरूप की है माता है सवर्डिश बढ़ी और असल्वार में हम उस्षेतर में काम किया वो विशेश करके जो आपका निर्मान मजदूर सबस्सक्राइब बनांगे उसकी साथ में हमने कास की बिलेंग मेला खेत मजदूरों के साथ का रेल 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 से सने वहां पर ह हमारी जो माख चड़ाई और उतार में करते हैं इस इनिन के अंदर अभी आवारी सटीडित थे वह में जाए हमारों का पूरा मैं और उनके पूरे अधिकार को दिलाने काम हमने किया है तो आपको तक्रीप तो होगी काम तो हमको करना पड़ेगा और इस बीच में जब हम सिंटेस जो लिमिटेट में काम कर रहे थे मजदूर लोग फिसाब थे उन गुंडों के द्वारा हमारे साथ घेर के मिल घेर के और सर् पर दोनों को हस्पिटल लेगे ब्रवस्ति नुप से कुई घटना नहीं घटी और हम दो साथी रहे थे हमको गोली नहीं लेकिन यह लोगों के पाइप होते हैं उन पाइपों से मिलके आठ आदमियों अभारत दो जोनों पे दो साथियों पे हमला बोलाई है जो मेरा एक हा अधिरा ठीक हुआ वापस आए वापस मुखबला किया और आज दिन तक एक भाग पर हमारी और दूसरे बाग पर हमारा पूरा प्रयास चल रहा है कि मजदूरू के साथ में हम बराबर संप्रत में आज भी बाहरी मजदूरूरू जो ग्रूप नहीं है महां पर भी घटना दूपड़ना होती है हम मेल गेट पर जाते है वह पूरा मेनेजमेंट को सुचना पहुंचती है वह दिल्ली हो चाहा गोंबे है चाहा अमेरिका हो विकास लाडिया को टेलिफोन होता है कि नारे लाव गेट पर है उसका फोन आता है मिलमालिका सेफ़ोडीकाट अपीसर के पास में वो बोलता है कि किसी काम साहे उसको संतुष्ट करके बेदो आज भी वो रेकार्ड है तो सर्थियों मुकाबला करना पड़ेगा तभी हमारे कुछ जो धरीब तपक्का है पमजोर तपक्का है उसकी अधिकार की बात करेंगे उसको फैदा दिला सकते हैं सर्थियों कि मजदूर सरड़न की बात करने के बात दूसरा हम जो अनुलन की बात कर रहे हैं उस पे हमारी जो फॉरस्ट लेंड की बात हुई हमारे टूंगरपुर से 35-40 किलोमेटर दूर गुजरा कोडर पर एक कोडियापुन करके घाव है वो प्रताश घटना और हमारे साथ हमारे पूरे पूरे घाव को एक कुड़ेबुल देम बना और देम से विस्ताफिक जो लोग से लगवग 300 परिवाद उसको वहां से हटा लिए और सबसे बड़ी बात ही है कि उस विवाद ने सरकार में कोई ज्यान नहीं रखा एलकेशन डिपार्मेंट ने भी ज्यान रख गया और वह अपने आप गाव घुपता गया और जब पारिश हुई तब गाव घुपा तब पता पड़ा खब कहां जाए उस वक्त आप सब साथी की तरफे से सुचना इस दुस्तों सो मित्ती नहीं हम लोग मोकर पे कहुंचे और हमने वाद पर बिटिंगे कि शुरवात क पूरे पूरे उस देन के अंदर जो लोग थे उस वक्त हमारे हिमसिंगी भारत करके जजदीम साथ उनका भला हुआ आज भी याद करता हूं वो मोके पे आये कि नाना पर पर निके साथ आप मता हो उसका मुद्ध करो किसी में तरह से उसका मुद्या विरहने के आप पात कर साथ साल बाद वन लोगों को मुष्जे के लिए भाइब रही इसके बाद वो लोग चाहे खार हम कुझे की मिटिंग करने के बाद में पूरे काउड को ढोल बजा कर हमने उस पूरे के पूरे आधिवासी लोगों को पूरा पूरा घुरॉफ साहिट में जमीन थी जंगल की उस जंगिल के अंदर आज भी बसे हुए हैं पूरी वेवस्ता के साथ और उसके उपर भी हमारे पर मुकस्बा हुआ और मुकस्मा वन विमार ने किया और फिर पेपर में लिखा एक समाजिक कारे करता बाएर मुट साइकल आता है जंगल में और लोगों वह प fier आता है कि और भड़का के उननों सरकारी शमीन पर कबजा करवा लिया इस तरह रहां को मुकस्म हम लड़े बिच्षिवडा थाने मुखत में हुआ कि दूसरा मुखत में इसी तरह वारे बढ़ता थाने में हुआ वो भी डोजा गाव के अंदर उस जमीन और तालाब के मुद्दे को लेके लड़े लड़ी वो मुद्दबा भी हम लड़े लड़े और जो विच्छी वड़ा के पास में एक बिल्कुल मालमता गाव है और वो सब लोग आप जानते हैं वहां की जिलापरमुक्ति उसका सारे जीवन के अंदर 35 साल के अंदर नरहालाल रोग के ओपर 17 मुगत में हुए और 17 ही मुगत में हम जीते हैं हारे नहीं है और आज पी हमें लड़ाई जारी है आप सब को जिन्दाबाद जय हिंद जय आरिवेशी धन्यवाज नरहाएं जी एक चीज में बोलना चाहते हूं कि जब ऐची वारदाते होती है या तो किसी का कभी ऐसा आपको सुनने में आता है कि मड़र हुआ है या जैसा नरहाएं जी ने बताया कि पूरे गाव में आग लगई है उस समय और मैं अपने वकील सास्यों से खा सब्जी से जल्दी कोड़ जाकर के AAR कर वारिकार करवाएं और कौन सी एजन्सी से हमको इन्वेस्टिगेशन परवाना है उसकी हम मांख कोड़ में और रसकोर से न अगल जुने भी की काम होता है उसमें खलणाना आता है तो ये इक मेरी जितने भी हां पर वकील्श झाल